हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। उम्मीद करता हूँ आप सभी बढ़िया होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि WiFi Smart Net Camera, उसकी हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे और हम लोग कैसे इस डिवाइस को अपने फ़ोन से कनेक्टेड करेंगे और इंटरनेट से भी हम लोग इस डिवाइस को वो कनेक्टेड कर सकते हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं सारा स्टेप बाय स्टेप इससे कार्ड से हम लोग कैसे रिकॉर्डिंग करेंगे, स्टेप बाय स्टेप सब कुछ है वो बताने वाला हूँ, जिससे आप अपनी दुकान पे या घर पे कहीं पे भी नज़र रखने के लिए इस कैमरे का है वो इस्तेमाल कर सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं सत्यपाल शर्मा technical dost india के चैनल में आपका फिर से स्वागत करता हूं। और इसके बारे में मैं पूरा आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि इसकी कहां से आपको ऐप है वो डाउनलोड करनी है और हर चीज़ स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं, क्योंकि इसकी ऐप आप डाउनलोड करोगे वो बिल्कुल सिक्योर ऐप है, कहीं से भी आपको कोई खतरा नहीं है या आपकी प्राइवेसी को या कुछ भी, क्योंकि इसकी ऐप है वो आपको गूगल प्ले स्टोर के अंदर ही मिलने वाली है। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो शुरू करते हैं और स्टेप बाय स्टेप इस कैमरे के बारे में हम लोग जानते हैं। तो चलिए स्क्रीन पे चलते हैं और देखते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इस कैमरे की अनबॉक्सिंग की। तो इस कैमरे के अंदर हमें क्या क्या मिलता है वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। एक तो ये कैमरा मिलता है आपको, जो ये पूरा 360 डिग्री पे वो राउंड होता है। आप घर पे जैसे मान लो कहीं पे भी इस तरीके से लगा सकते हो, दीवार पे ऐसे लगा सकते हो, वो आप पे डिपेंड है कि इस कैमरे को आप कैसे सेट करते हो। उसके बाद में आपको अंदर और क्या क्या मिलता है वो सारा का सारा मैं वो आपको चेक कराने वाला हूँ। सबसे पहले तो आपको इसके अंदर इसको कनेक्टेड करने की या जितनी भी डिटेल्स होती है वो सारी इस डायरी के अंदर है वो आपको मिल जाएगी। ठीक है, कार्ड भी कैसे कनेक्टेड करना है वो भी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। और ये आपको एडेप्टर मिल जाता है इसका चार्जर। तो चलिए हम लोग इसको कनेक्टेड करते हैं और आप लोगों को चेक कराते हैं कि ये कैसे काम करता है।
तो सिंपली दोस्तों मैंने इसको प्लग कर दिया है और अब मैं इसको यहाँ से कनेक्टेड कर रहा हूँ। ये मैंने कनेक्टेड कर दिया। कनेक्टेड करोगे तो आपको इसके अंदर है वो पावर मिल जाएगी। तो जैसे आपको इसमें पावर शो होगी तब ये पूरा डिवाइस है पहले स्कैन होगा, उसके बाद आपको कुछ संकेत है वो भी बताएगा। तो इसका ऑन होने तक का वेट करते हैं। ये अभी ऑन हुआ है, एक बार स्कैन भी होगा, ये पूरा का पूरा स्कैन होगा जिससे हमें पूरा बताएगा कि ये इतने एंगल पे राउंड करता है। और क्वालिटी भी इसकी बहुत बढ़िया क्वालिटी है। सिर्फ और सिर्फ इसकी क्वालिटी है वो रात के समय थोड़ी सी ख़राब क्वालिटी है, बाकी दिन में एकदम परफेक्ट है।
चलिए, तो कैमरा ऑन हो गया है। अब आपको अपने मोबाइल के अंदर इसको कैसे कनेक्ट करना है, इंटरनेट से भी आप कनेक्ट कर सकते हो, वाईफाई से भी कनेक्ट कर सकते हो, तो वो सारा मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर के अंदर और वहाँ पे आपको सर्च करना है V380, जो इस कैमरे की ऐप है उसको डाउनलोड करना है। तो ये रहा, इसको मैंने पहले से ही इंस्टॉल किया हुआ है अपने मोबाइल के अंदर, तो मैं यहाँ से डायरेक्ट इसको ओपन कर रहा हूँ। तो मैं सिंपली इसको यहाँ से मैंने ओपन कर लिया। तो ये कैमरा मेरे घर का है जो पहले से ही कनेक्टेड है, जो इंटरनेट से अभी आपको ऑनलाइन दिखा रहा है। तो अब मैं दूसरा कैमरा कनेक्ट करना चाहता हूँ जो अभी मैंने आपको दिखाया है। तो मैं यहाँ से प्लस वाले चिन्ह पर क्लिक करूँगा और ऐड कैमरा करूँगा। तो जैसे ही मैं ऐड कैमरा करूँगा तो ऐड कैमरा वाईफाई से लिंक करूँगा। तो ये बता रहा है कि कैमरे को आपको प्लग करना है। उसके बाद नेक्स्ट टाइम मैंने ऑन कर दिया। अब मैं वाईफाई से कर सकता हूँ, आप वाईफाई स्मार्ट इंटरनेट से भी कर सकते हो। आपको 3 ऑप्शन मिलते हैं। तो मैं अभी सिर्फ कैमरे के वाईफाई से और मोबाइल के वाईफाई से कनेक्ट कर रहा हूँ। यदि आप इंटरनेट वाईफाई से अपने घर के जो वाईफाई है जिसमें इंटरनेट होता है उससे आप करना चाहते हो तो सेकंड वाला ऑप्शन है वो चूज़ कर सकते हो आप लोग। तो मैं सिर्फ वाईफाई से कनेक्टेड करना चाहता हूँ तो मैं वाईफाई वाले पे क्लिक कर रहा हूँ। तो मुझे एक कोड बार मिलेगा, मैं उससे उसको स्कैन करूँगा। तो मैंने इसको ले लिया और आपको मैं दिखा दूँ, इस कैमरे के पीछे आपको एक कोड बार है, ये देखिए मैं इसको स्कैन कर रहा हूँ। तो ये स्कैन होते ही अपने आप है वो यहाँ पे फुलफिल हो जाएगा। अब मुझे यहाँ पे कोई भी पासवर्ड डाल देना है, मैंने पासवर्ड डाल रहा हूँ। तो ये मैंने पासवर्ड इसके अंदर सेट कर दिया और कंफर्म कर दिया, मैंने ऑफिस कर दिया इसको, ठीक है, और इसको फिनिश कर दिया। अब मुझे क्या करना है, वाईफाई ऑन करना है और इस कैमरे का जो डिवाइस है उसको मैंने यहाँ से इसको सर्च कर लेना है। तो ये रहा, ये कैमरे का आ गया है, मैं इसको कनेक्टेड कर लेता हूँ। तो ये जैसे ही कनेक्टेड हो जाएगा मैं आपको आगे नेक्स्ट है वो स्टेप बाय स्टेप बता दूंगा।
तो ये वाईफाई है वो कनेक्ट हो गया। अब मैं वापस उस ऐप में आऊँगा, तब यहाँ से कैमरा है वो इसे
कनेक्टेड होगा। तो कनेक्टिविटी हो रही है थोड़ी सी, चलिए वेट करते हैं जब तक पूरा कैमरा है वो अच्छे तरीके से कनेक्टेड न हो जाए। ये ऑनलाइन आ गया। ये कैमरा है मेरा घर का कैमरा जो मैंने घर पे लगाया हुआ है, और ये वाला कैमरा जो अभी मैंने आपको कनेक्टेड करके दिखाया है। तो मैं इसको यहाँ से प्ले कर रहा हूँ। और वैसे भी आपको यहाँ पे नाम आ गया ना, लेन ऑनलाइन, यानी कैमरा है वो कनेक्टेड है, ऑनलाइन है। बस थोड़ा सा कनेक्टेड में प्रॉब्लम आ रही है, तो जल्द ही कनेक्टेड हो जाएगा।
तो ये सेट पासवर्ड मांग रहा है, तो मैं इस पर एडमिन पासवर्ड डाल देता हूँ। फिर से एक बार फिर से कंफर्म कर देता हूँ। ये मैंने डाल दिया, कंफर्म कर दिया। अब कैमरे को मैं प्ले कर रहा हूँ। ये देखिए, ये कैमरा है वो कनेक्टेड हो गया। मैं इसको पूरा राउंड कर सकता हूँ।
तो दोस्तों जो मेरे घर पे कैमरा लगा हुआ है उस पर मैं आपको दिखाता हूँ। देखो अभी यहाँ पे रिकॉर्डिंग नाम आया हुआ है, इसका मतलब रिकॉर्डिंग है वो कैमरे के अंदर स्टार्ट है। अभी मैंने जो आपके सामने कैमरा अनबॉक्सिंग किया है उसके अंदर मैंने कार्ड नहीं डाला है, इसलिए मैं इस कैमरे से आपको बता रहा हूँ। तो ये रात की रिकॉर्डिंग आप देख लो, रात को आपको कैसी रिकॉर्डिंग है वो शो होने वाली है। फिर आपको सेटिंग के अंदर आना है। जैसे ही आप सेटिंग के अंदर आओगे तब आपको सेटिंग के अंदर और भी ऑप्शन मिलेंगे। जैसे रिकॉर्डिंग के अंदर आओगे आप तो अभी मेरा कार्ड है वो 93% फुल हो चुका है। तो ऐसे में हम लोग क्या कर सकते हैं, 93% है वो फुल हो चुका है। अब हम लोग यहाँ पे इसको HD के अंदर मैंने रिकॉर्डिंग की हुई है, आप चाहो तो HD के अंदर भी कर सकते हो। रिकॉर्डिंग कंटिन्यू करना है तो कंटिन्यू करना है, क्योंकि पीछे वाली है वो डिलीट होती रहेगी, फिर नई रिकॉर्डिंग वो आती रहेगी। ऑडियो भी मैंने साथ में किया है, आप चाहो तो बंद कर सकते हो। तो ये सारा आपके सामने ऑप्शन है, यहाँ से चाहो तो आप कार्ड को फॉर्मेट भी कर सकते हो, कैमरा वहाँ जुड़ा हुआ है। फिर मैं आ जाता हूँ बैक, और आपको बहुत सारी सेटिंग्स होती है। जैसे आप कैमरे को राउंड कर सकते हैं पूरा का पूरा 360 डिग्री पे। तो अभी कैमरा है वो कनेक्टेड हो रहा है, और SD है उसको HD के अंदर भी हम लोग वो कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आपको स्क्रीन के ऊपर जब तक कैमरा कनेक्टेड नहीं होता है तब मैं आपको कुछ बता देता हूँ। स्क्रीन के अंदर आपको बहुत सारे ऐसे ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे। आप चाहो ये जो स्पीकर है उसके कैमरे के अंदर जो माइक अभी बोलता था, कंप्यूटर बोल रहा था, हम लोगों ने जो कैमरा स्टार्ट किया उस समय आप यहाँ से इसको माइक को दब कुछ देर के लिए दबा के रखोगे तो आप लोग भी उस कैमरे में कुछ बोल सकते हो। स्नैपशॉट भी ले सकते हो, रिकॉर्डिंग अपने मोबाइल से कर सकते हो, और जो रीप्ले है उसके अंदर जो कैमरे के अंदर कार्ड में जो रिकॉर्डिंग हुई है वो हम लोग यहाँ से देख सकते हैं। ऑडियो भी यहाँ से सुन सकते हैं कैमरे के अंदर, और SD की जगह HD में भी हम लोग इसको वो कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये अभी SD है वो HD के अंदर है वो कन्वर्ट हो जाएगा, ये HD में कन्वर्ट हो गया। अब इस कैमरे को हम लोग यहाँ से इधर करेंगे तो इधर राउंड होगा, यहाँ से करेंगे तो हम लोग इस साइड से राउंड होगा। तो बहुत ही सिंपल है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। तो दोस्तों मैं इसके अंदर आप लोगों को एक बात और बता देता हूँ। कभी कभी क्या हो जाता है, हम लोग एडमिन पासवर्ड वगैरह लगा के या इंटरनेट से इसको कनेक्ट करके हम लोग पासवर्ड वगैरह है वो भूल जाते हैं। तो उस सिचुएशन के अंदर हम लोगों को ये जो बटन आपको दिखाई दे रहा है उसको 7 सेकंड के लिए हमें वो दबाए हुए रखना है। जैसे हम लोग 7 सेकंड तक दबाए हुए रखेंगे तो जो पीछे का जितना भी सेटिंग है वो सारा रीसेट हो जाएगा। और इसके अंदर कार्ड डालने का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है, यहाँ पे आप वो कार्ड डाल सकते हो। और कार्ड डालने के बाद में आप लोग यहाँ से इसमें कार्ड से वो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो बहुत ही सिंपल है दोस्तों।
तो इस तरीके से आप बहुत ही इजी तरीके से इसे काम कर सकते हो।
तो दोस्तों इस प्रकार से आप लोग है वो इस कैमरे को कनेक्टेड कर सकते हो और कहीं पे भी आप लगा सकते हो, जैसे दीवार पे लगाना है या जहां भी आपको आपकी लोकेशन के बेस पर जहां भी आप इसको सेट करना चाहते हो वहां इस तरीके से आप इजीली है वो सेट कर सकते हो और अपने मोबाइल से वो कनेक्टेड कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है, आपको नॉलेज मिल रहा है। तो दोस्तों एक लाइक तो बनता है। और हाँ दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, क्योंकि इस चैनल पर मिलने वाले हैं आपको टेक्निकल से रिलेटेड और भी बहुत सारे ऐसे वीडियोस। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।